पंजाब किंग्स को एक बार फिर रोमांचिक मुकाबले में हरकाश शामना करने के लिए मजबूर होना पड़ा राजस्तान रोयल ने सीजन 14 के 32 में मैश में पंजाब को दो रन से अरा दिया हलांकि एक समय ऐसा था जब मैश पुरी तरह से पंजाब के पक्ष में था आखरी तू आवरों में पंजाब को 8 रन चाहिए थी यानि 12 गेंदों में 8 रन और उनके पास 8 विकेट भी से इस बचे थे लेकिन इसके पावजूद लक्षी का पीचान नहीं कर सके और ऐसी शरमनाखार के बाद कप्तान केल राउल का गुस्सा फूटना भी सोबाविक है अक्षर शांच सुबाव के कई जाने वाले केल राउल इस शरमनाखार के बाद आग बबूला हो गए और मैच की बाद एक ऐसा बयान दे दिया जिसने हर किशी को हैरान कर दिया जी हाँ इस शरमनाखार के बाद केल राउल का रियक्शन तो हम आपको बताएंगे ही लेकिन हम आपको ये भी बताएंगे कि जीत की बाद संजू सैमसन ने क्या खाए जा कोई जीत की उमीद ही नहीं थी वहाँ टीम को जीत मिली और इसको लेकर भी संजू सैमसन एक बहुत बड़ा बयान दिया है आए जानते हैं क्या का इन दोनों कप्तानों ने साथ ही में हम आपको बताएंगे कि जीत के बाद मुंबई इंडियन्स कॉलकता नाइट राइडर के लिए किस तरह से पॉइंट टेबल में मुश्किले बढ़ने वाली है जी हाँ पॉइंट टेबल में राजस्तान रोयल की जीत ने मानु भुचाल ला दिया है सारे समिकन बदल दिये है और अब प्ले आफ की रेस और भी ज्यादा कॉम्पेटिटिव हो गई है वो भी हम आपको बताएंगे तो वीडियो को ध्यान से और पूरा जरूर देखेगा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी राजस्तान, रोयल और पंजाब किंग्स के हैं बहुत ही बड़े फान तो वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके बल आइकॉन को जरूर तपाएं हम आपको बता दी कि राजस्तान ने पहले बल्ले बाजी करते हुए पंजाब को 186 रन का लक्षे दिया था पंजाब के लक्षे का पीछा करने उत्रे केल डाउल और मयांक अगरवाल इन दोनोंने पंजाब को मजबूत सुरुआ दी पंजाब को आखरी ओवर में जीत के लिए 4 रन चाये थे यवर राजस्तान के कार्थिक त्यागी ने फैका उन्होंने ओवर की तीसरी गैन पर पूरन को आउट कर दिया पूरन 22 गैंदों में 32 रन बना कर आउट हुए अगली गैन खाली चली गई और पांच भी गैन पर दिपक खुड़ा उट हो गए पंजाब को आखरी गैन पर तीन रन की जरूरती लेकिन एक भी रन नहीं बना सकी इस चिली राजस्तान ने दो रन से ये मुकाबला जीत लिया और ऐसी शरमनाकार की बाद पंजाब किंग्स की उपर दिगजो का गुस्ता फूट किया है मैं आपको बता दू कि शुनिल गाउसकर ने सो के दोरान कहा गैल को अंतीम प्लेंग 11 में सामिल ना करने पर उन्होंने हैरानी चताई तो मैं इंग्लेंड के पूरो केप्तान केविन पीटरसन ने भी निरासा जाहिर करी ये बताने से पहले मैं आपको बता दू कि जिस तरह से कार्थिक त्यागी ने सांदार स्पेल करवाया अंतीम चार रन भी नहीं दिया ओवर में तो ये कहीं ने कहीं जस्परीत बुम्रा के दिल को छूगया उन्होंने लिखा वाट एन आवर कार्थिक त्यागी कि ऐसे प्रेशर मुकाबले में आपने सांद सोभाव के साथ जिस तरह से प्रेशर को हैंडल किया और आपने अपनी जॉब को पूरा किया ये वाकई में एक बहुती शांदार गैनबाजी थी काफ़े इंप्रेशिव बहुती शांदार खेरबाई जानते हैं जीत के बाद संजू सैमसन क्या बोले और क्या कहा है लोकेश राहूल ने उसके बाद जाने कि पॉइंट टेबल में किस तरह से भूचाल आया है बहुती मजाग्या खेल है हम आकिरी पल तक लड़ते रहे हैं और खुद पर बरोसा था मैं हमेशा से विश्वास करता हूँ कि मेरे गैनबाज आकिरी पल तक लड़े जिस वज़ा से मैंने दो आवर रखे थे सेमसन ने आगे का कि सच कहूं तो इस पिच पर ये लक्ष्य हासिल किया जा सकता था हमें अच्छा मैसूस हो रहा है क्योंकि हमें गैनबाजी करनी थी अगर हम कैच पकड़ लेते तो मैच आसानी से जीच सकते थे कि लाडियों ने अपने फिटनेस को लेकर काफी मैनत करी है तो मैं केल राउल ने का कि इसे स्विकार करना कटीन है हम ऐसी टीम रहे हैं जिससे पहले भी इस तरह के मैचों का अनुभव किया है हमें ये देखने की जरूरत है कि हम दबाव को बहतर तरीके से कैसे संबाल सकते है 78 वेवर में खत्म करने की कोशिस में भी कभी-कभी आप बहुँत ज्यादा मैनत करते हैं और अपनी लाइक हो देते हैं और विरोध्यों को हावी होने का मौका देते हैं हमने पिछली गलतियों से सीखा ही नहीं है अगर हम मजबूत वापसी करते तो और अगले पांच मैचों को जीतने की कोशिश करेंगे हमने गैंच से चीजों को अच्छी तरह से वापस की चाह विकेट लेते रहे जो इस प्रारूप में महतुपून है मेरे लिए मैंक और यहां तक की एडन के लिए अपने पहले आईपल मैस में रन बनाना मैतुपून था राजस्तान रोयल की एक जीत ने पूरी पॉइंट टेबल को बदल कर रख दिया सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि संराइजर रहदरबाद इस पॉइंट टेबल में सबसे आखरी पोजिशन पर है साथ मुकाबले खेल कर केवल एक मुकाबला जीत कर दो पॉइंट के साथ में वो आठवे पायदान पर है पंजाब किंग्स ने अभी तक सबसे ज़्यादा 9 मुकाबले खेले हैं जिसमें 3 मुकाबले जीते हैं और 6 मुकाबले हा रहे हैं 6 पॉइंट के साथ में वो नंबर 6 पर का बीच है कईने कई कॉलकता नाइट रैडर को भी अपने बचे विच्छे मुकाबलों में से 5 मुकाबले हर हाल में जीतने जरूरी है लेकिन अब राजस्तान रोयल ने काफी सांदार वापसी करी है और मुंबे इंडियन्स के साथ में आकर खड़ा हो गया है यहां मुंबे इंडियन्स ने भी 8 मुकाबले खेले हैं 4 मुकाबले जीते हैं तो राजस्तान रोयल ने भी 8 में से 4 मुकाबले जीते हैं प्ले आफ की रेस में ये कनफॉर्म हो जाएंगी वहीं बात आती है आर श्रीबी की नमबर तीन पर कावी इसे आट मैंसे पांस मुकाबले जीते हैं और दस पॉइंट के साथ में वो नमबर तीन पर है तो चैने शुपर गिंग्स ने भी आट मुकाबलों मैंसे च्छे मुका ये तब तक सारे रास्ते मुश्किल है और काईने के राजस्तान रोयल की जीत ने पूरे पॉइंट टैबल को हिलाया है उमें इंडियन्स के साथ साथ रोयल चैलेंज बैंगलोर के लिए भी ये मुश्किल है खड़ी कर सकती है किसी भी टीम को कौलिफाइ करने के लिए 16 अ उतरे रोहित सर्मा को इंजुरी थी और इसकी वज़से टीम मैनेजमेंट ने उने आराम देने का फैसला किया CSK के विरूत रोहित सर्मा की गैर मैजूदगी ने किरन पुलाट की टीम की कपतानी का भार चंबाला UAE लेक के पहले ही मैच में जब रोहित मैदान पर नहीं उतरे तो किर्केट फैंस मायूस हो गए और ये मन में सवाल उटने लगा कि वो आखिर कब मैदान पर उतरेंगे अब मुंबई इंडियंस टीम के हैट कोच मैला जवर्णे ने बताया आखिर रोहित सर्मा कब फिर से मैदान पर उतरेंगे मैला जवर्णे के मताबित अब रोहित सर्मा मुंबई इंडियंस के अगले मुकाबले में फेल से खेलते हो नज़र आएंगी मुंबई की टीम अपना अगला मैच 23 सितंबर को कॉलकता नाइट राइडर के खिलाब केलेगी तब तक रोई सर्मा फिट हो जाएंगे और मैच केलेंगी रोई सर्मा किस लीग में सबसी सफल कप्तान है तो यहारदिक पांडिया को इस मुकाबले में क्यों नहीं खिलाया गया इसकी वजब किसी को नहीं पता है जिहां और अगले मुकाबले में वो भी केल सकते हैं